अकसर इस्टुएंट को ये doubt होता है कि sir Indian economy उसमें कौन से important questions होते हैं क्या हम में उसका data learn करना है और करना है तो कौन से वला करना है सबसे main चीजस है कि sir please अमे नअब heap neutral important questions बता तो जो selective हों और उससे बहार फिर कुछ भी नहाए एक अधा कोशन में भी बाहर का है लेकिन at least 90% सिर्फ उसी से है तो दोस्तो आप सभी लोगे लिए लेकर है मैं एक important question की series और वो भी exclusively Indian economic development के लिए तो दोस्तो वीडियो को तिल एंड तक देखना तो नमस्कार दोस्तो मैं शिवां देवे दिया आप सभी लोगा स्वाहत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है economics easy है दोस्तो आज की इस वीडियो lecture series कंदर में आप लोग को बताने वाला हूँ कि वो कौन-कौन से important questions है जो कि Indian economic development से पूछी जा सकते आपके board examination में दोस्तों हमने क्या किया हुए हर chapter से जो जो important questions है उनको एक जगे उठा के रद्दिया है और ऐसे में selective 20 questions बनाए है मतलब मैं आज की वीडियो में सिर्फ और सिर्फ बात करूँँगा Indian economic development की किसकी बात करूँ होता हूँ Indian economic development की और मैं आपको एक चीज गारेंटी बोल सकता हूँ वो क्या कि आज जो मैं question आपको बताने वालो हूँ वो कितने question है 20 questions अगर आप इन बैसे करके तो तुम्हें सारा जाना चाहिए मेरे इसाब से लेकिन अगर उन मेंसे भी आप 20 questions जो मैंने आपको बता हैं इन पर ज्यादा धहन दोगे वैसे तुम्हारे 10 chapter है यानि हर chapter से एक दो-दो questions उठाए हैं मैंने 20 questions अगर आप इनको करके चले आते हो तो देख लेना तुम्हारे exam में लग जाएगी 4 चांद मैं guarantee लिख दे सकता हूँ तुम्हारे exam में 4 चांद लग जाएगे समझे बत तो इसलिए इन 20 questions को करना बहुत ही ज़ादा जरूरी है ठीक है तो आप मैं start करूँगा वो 20 questions कौन-कौन से है इस पूरी series की लड़ी लगा देंगे और आप लगा ज़री माक्स की जड़ी तो चली देखते हैं कौन-कौन से वो important questions है तो चली दोस्तो बात करते हैं वो कौन-कौन से important questions है जो आपके exam में पूछे जा सकते हैं वो भी Indian economic development से दोस्तो सबसे पहले चीज है ये आपके पहले 5 questions है टोटल 20 मैं आपको बताऊंगा लेकिन अभी पहले 5 डिस्प्ले करें सबसे पहला question है वाटर दा में इंपक्ट ऑन इंडियन एग्रिकल्चर एंड इंडिस्ट्रिल सेक्टर डिरिंग दा कोलोनियल पीरिड जब हमारा देश गुलाम था जो ब्रिटिशर्स थे वो हम पे रूल कर रहे थे तो उन दिनों पर हमारा इंडिया का एंडिकल्चर और इंडिस्ट्रिल सेक्टर कैसा था इस पर से एक्जाम में question आने की चांस बहुत जाद है कि आपको पता ही होगा इंडिस्ट्री को प्रमोट करने के लिए आजादी के बाद हमने IPR बनाया था सन 1956 में मतलब इंडिस्ट्रिल पॉलिसी रेजोलिशन तो इसमें प्राइविट सेक्टर को किस तरीकी से रेगुलेट करना था और क्यों रेगुलेट करना था हमें प्राइविट सेक्टर को उस पर आपको हाइलाइट डालनी है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेशन है question number 3 why were economic reform introduced in 1991 आखिर हमारी इंडिया को सन 1991 यह नी 1991 को रेफर्म लाने की जरुवत क्यों पड़ी आखिर इससे पहले भी तो हमने कई सारे रेफर्म किये था इंडस्ट्रीज में अग्रीकल्चर में इवन हमने फाइव एर प्लैन भी बनाए था लेकिन फिर भी हमें 1991 को यह रेफर्म लाने की जरुवत क्यों पड़ी दिस इस दा मोस्ट इंपॉर्टेंट कोशन जिसका अंसर होगा लपीजी और आपको बताने यह क्यों इंट्रोड्यूस किया गया मैं इसके लिए पूरी आपको स्टोरी बताई थी इसमें कोई क्या होता है और इसके क्या-काअभ़़े शरुबर्टे वैशे होता है और और आप एक्यों इत पूर्मीशन इसमें कोई पूछाते बनकर नहीं आती है बता है था ना उसी वक्त मैंने आपको ये question भी कराया था this is most important questions दोस्तों आप में अगर कोई भी नया viewer हो जिसने पहली बार इस वीडियो को देखा तो मैं आपको बता दू कि मैं लिंक को description box में देदूँगा अगर आपको इनकी detail videos देखनी है जो हमने mission 30-day series चला थे उनमें आपको इन सब के answer मिल जाएंगे इसके बाद question number 6 infrastructure contribute to economic growth of the country do you agree explain with reason देखो हमारी economy को grow up करने के लिए infrastructure का होना बहुत ही जादा जरूरी है आप भी जानते हो और infrastructure दो टाइप के होते है social और economic infrastructure तो क्या आप इस बात से अगरी करते हो कि यह economic growth में ज़रूरी होती है और अगर आप अगरी करते हो तो क्यों होती है उसका reason दो मैंने अपनी classes में सारे discuss किया हूं ठीक है आप उन classes को detail में देखना link description box में दे दूँगा question number 7 explain the term in formalization and what are the causes behind in formalization in India आपको यह बताना है कि in formalization का मतलब क्या होता है और आखिर हमने इंडिया में in formalization का concept को क्यों introduce क्या उसके पीछी का सबसे बड़ा reason क्या था now question number 8 write the difference between formal sector and informal sector of employment यादे मैंने एक limit बताई थी कि इससे ज्यादा employee कर काम कर रहे हैं एक factory या एक organization में तो इसे हम formal बोलेंगे otherwise informal बोलेंगे और आपको यह भी बताया था मैंने पीएफ या social security के इनको benefits नहीं मिलता है कि इनको informal को तो यह दोनों में difference पूछा गया है यह हर चीज मैंने वीडियो में कराई हुए अपनी ठीक है यह एक important question है question number 9 what are the steps needed for sustainable development in India दोस्तो sustainable development की जरूरत हमारी इंडिया को क्यों पढ़ी और पढ़ी भी है तो उसकी क्या क्या स्टैप्स होते है तो आपको बतातों sustainable development का मतलब होता है कि इस तरीके से development करना है एकॉनमी का की future generation के लिए भी resources बचे रहे उनको बोलते है sustainable development जिसके लिए हमने solar energy और कई टाप के international alliances कि इंटरनेशनल कॉन्रेक्ट्स किये थे मैंने वीडियो में सब कुछ बतायों ठीक है this is most important question ठीक है फिर question number 10 briefly explain the common strategies India and its neighboring followed for their respective development path जैसा कि आपको पता है हमारा जो last chapter है India, China, Pakistan आप जनते हो तीनों की demographic profile picture पहले starting में बिल्कुल सेम थी फिर दीरी दीरी करके कोई आगे निकल लिया है कोई पीछे रह गया है कोई किसी का sector जादा अच्छा है तो मैं यही बताने है इस question के अंदर कि जो हमारी neverring country है अब neverring में तो देखो हमारा नेपाल भी आता है बंगलादेश भी आता है श्री लंका हमें उनकी बात नहीं करने हमें चाइना पाकिस्तान और इंडिया की बात करने है कि उनमें क्या-क्या similarities थी starting के दिनों में ठीक हर चीज़ वीडियो में डेटेल में बता हुए question number 11 explain three dimensional attack on poverty adopted by India वो कौन से तीन dimensional थे जो poverty को remove करने के लिए ह हमारे भारत ने अपनाए थे most important question मुझे लगता है यह कोशन आपके एक्जामें 100% आएगा question number 12 what are the major factor responsible for the growth of service sector in India आप जानते हो जैसे हमारे आपर तीन सेक्टर होता है एक तो आपका agriculture sector हो गया industry हो गया service sector हो गया अगर हम चाइना की development की बात करें तो चाइना भाहिया इतनी त industries और service sector पर ज्यादा focus किया लेकिन हमने focus कि इस पर किया था agriculture sector पर इसलिए हमारी economy थोड़ी सी पीछे रह गई तो कहा जाता है कि भाई ऐसा क्या है आखिर हमारी इंडिया की growth में service sector जो है वो क्यों ज्यादा important role play करता है आज शीर में देखलो गुरू गुरू गुराम हो गया और कों से responsible है ठीक है question number 13 what will be the impact of GST and demonetization in Indian economy कि जो demonetization हुआ था और जो हमारे GST implication हुआ था एक जुलाई 2017 को GST launch किया गया था जिसने indirect tax को पूरी तरकी से remove करके नए taxation policy पर कर दिया था तो इससे इंडिन economy पर क्या positive और क्या negative impact आगे देखो impact दोनों आते हैं आपको maximum positive बोले negative थोड़े से कम ओले क्योंकि government policy खिलाफ आप जादा बोलोगे तो marks cut दिये जाएंगे ठीक है तो इस वैसे आपको यह question बहुत जादे important है और और यह question हर साल के लिए important है क्योंकि अभी यह चीज़े आई है जादा time नहीं हो इसको तो यह हर सल के लिए important question बने ही रहेंगे इसकी बाद है हमारा question number 14 explain growth and equity as planning objective आपको याद है ना five year plans हमने बनाये थे planning commission नीती आयों जिसे बोलता है तो उसने equity और growth को किस तरीके से explain क्या याद इसमें 5 चीज आती थी अब आप लोग comment करके होता हूँ पांच चीज कौन कौन से आती है दोस्तों एक बात बोलो हर चीज मैंने अपनी 30-day series में बड़ी ही detail में पढ़ा हुए अगर आप मेंसे कोई भी नया person हो जिसको नहीं पता है तो link description box में पहले हो 30-day series धान से देखे उसके बाद उनके ये 15 के 20 के 20 कोशन वो ग्रामीन सड़क योजना और कई सारे योजना चलाई थी मन्रे का वगरा की तो वह आपको इसके अंदर लिखनी कि पावर्टी को रिमूफ करने के लिए कौन-कौन से मैजर्स हो है वो सजिस्ट किये गया थे ठीक है इसके बाद देखो आगे क्या देखा है अगला कोशन हम केन वी इंक्रीज दा एफिशेंसी ओफ हेल्थ प्रोग्राम इन इंडिया आखर किस तरीके से हम अपनी हेल्थ को हेल्थ केर को आगे बढ़ा सकते है आपने देखा करोना के टाइम पर हमारे हेल्थ केर फैसलिटी की जो सच्चा ही है वो सामने निकल कर रही है तो वही का ज इं Filmso shore करें खाने का मशचन यूज to करें कि क्या क्यों और नहीं करें तो क्यों वह सारी यह इन भूस इंजान आपको देने हैं ठीकिए यह बहुत हाए ज्यादेब्क्र chalk on City मंता सबसुरम्र 2020 अब को घ्राते है organic farming मतलब जिसमें natural चीजों का use करते हैं manmade products का कम से कम pesticide insecticide का कम से कम use करते हैं उसे बोलते हैं organic farming और इसके क्या advantages से यह बता है यह तो clear cut question है इसमें कोई case study नहीं आती है फिर question number 19 है what was the impact of जमीदारी system on present welfare कि आज की rate में जो जमीदारी system समय क्या उसे हमारी economy पर impact पड़ रहा है and question number 20 do you think outsourcing is good for India and why developing countries are opposing it कि आप बता outsourcing outsourcing का मतलब क्या होता है कि हमने एक particular काम उस country को दिया है जो country उस काम को अच्छे से कर पाती है let's suppose जैसे हमारी इंडिया में जैसे बात करता हूँ डेल computer या laptop के तो उनका mother board और जो PC होता है वो कहां से बनता है IC होता है वो चाइन से बनका राता है तो हमने ये particular ठेका चाइन को दे रखा है क्योंकि हम वहाँ पर skill labor है उस काम को जल्दी और कम rate में करके देते है इससे बोलते है outsourcing कि पूरे segment का particular product उसका छोट अपार्टम किसी particular country को दे जो उसकाम में निपोर्ण हो उसे बोलते है outsourcing तो कहा गया है कि इंडिया जो वो outsourcing के लिए good है या bad है और good है तो क्यों है और आखिर क्यों हम इसको oppose करेंगे अगर करना चाहेंगे तो तो ये 20 questions हैं जो आपके exam में most probably chances है कि वो exam में पूछे ही जाएंगे ठीके दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसने तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना ताकि इन 20 questions से आने वाले हरी questions के बारे में उनको पता चल रहे और दोस्तों इसी तरह की important questions हम अपनी mobile application पर भी लांच करते रहते हैं जिसका नमे एकनोमिक सीजी है तो उसको भी आप download कर लीजिए और इसी तरह से important questions की series को हम आगे बढ़ाते रहेंगे और अपना प्यार और अपना support like और share से हमें जरूर देते रहना तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स आस में आज के लिए peace out